Everyone, today we are going to learn your chapter number 19 and your topic name is adverbs. So let's start your first exercise. I think everyone know कि what is the meaning of adverbs. Adverbs क्या होता है बेटा? जो adverbs जो क्रिया की विशेषता को बताता है, ओके, क्रिया विशेषण इन हिंदी जिसको बोलते हैं। और जो एक एडवर्ब एक ऐसी चीज़ है जो आपका ये एडवर्ब है, एडवर्ब एज अ वर्ब की स्पेशलिटी को भी बताता है। दूसरा जो ये एडवर्ब है वो किसको बताता है? एडजेक्टिव की, की भी उसको बता सकता है। और थर्ड जो एडवर्ब है खुद अपने बारे में भी कई बार बता देता है। तो उस तरीके से उसको हम क्या बोलते हैं? एडवर्ब। तो एडवर्ब किसके बारे में बताता है? वर्ब के बारे में बताता है, एडजेक्टिव के बारे में बताता है और खुद अपने बारे में भी कई बार वो डिस्क्राइब करता है। तो उसको हम क्या बोलते हैं? एडवर्ब बोलते हैं। So first, firstly we will discuss your first exercise. Look, yes, आपकी जो फर्स्ट एक्सरसाइज है, complete these sentences using appropriate words from the box. Yes, box में कुछ जो हैं वर्ड्स दिए गए हैं और इस बॉक्स की हेल्प से आपको क्या फिल करने हैं, आपकी एक्सरसाइज फिल करना है। आई थिंक ये काफ़ी इजी है बेटा, तो थोड़ा सा स्पीडली चलेंगे इसको लेते हुए। तो फर्स्ट है आपका स्नेहा सिंग्स वेरी वेल। भाई बहुत अच्छे से गाती है कौन? स्नेहा। तो यहाँ क्या आ गया आपका? वेरी वेल। तो नेक्स्ट देखिए second, please take this chair outside. तो ये जो मैंने अभी आपकी जो ये फिल किए हैं, जो ये वर्ड हैं वो क्या है आपके? एडवर्ब है। और ऐसे वो इसमें देखिए ये जो सिंग्स है, ये सिंग्स किसको अच्छे से गाती है ना, बहुत अच्छे से गाती है। और नेक्स्ट आपका थर्ड है द स्टूडेंट्स वर्क डिलीजेंटली। क्या आएगा? डिलीजेंटली। डिलीजेंट का मीनिंग क्या होता है? मेहनत। डिलीजेंट का मीनिंग क्या होता है? मेहनत। आउटसाइड का सभी को पता है। नेक्स्ट देखते हैं आपका fourth, I will finish the book soon. क्या आएगा? Soon. And the fifth is my father exercise every day. मेरे पिताजी जो हैं वो प्रतिदिन क्या करते हैं? एक्सरसाइज करते हैं। तो नेक्स्ट देखिए आपका नेक्स्ट पेज पे करते हैं हम। नेक्स्ट, ओके, लो यस, देखिए आपकी जो ये सेकंड ए एक्सरसाइज है, underline the adverbs in these sentences. इसमें आपको जो एडवर्ब को अंडरलाइन करना है और देन ड्रॉ एन एरो, फिर एक एरो लगानी है कि जो आपका किसको एडवर्ब को डिस्क्राइब करता है वो एडवर्ब को। और उसके बाद ऐसा आपका जो ये दिखाई दे रहा है बेटा, इसमें आपको एज अ मेंशन क्या करना है कि इस साइड कि ये वो एडवर्ब को डिस्क्राइब कर रहा है, वर्ब को या एन एडजेक्टिव को। तो अब आप इसमें देखिए ध्यान से अगर देखते हैं, सेकंड फर्स्ट डन है आपका।
राजेश आंसवर्ड समवट तो, तो ये जो चीज़ है आपकी, ये क्या है आपका एडजेक्टिव है। तो ये और ये क्या है, समवट आपका एडवर्ब है, है ना। तो ये किसको डिस्क्राइब कर रहा है, एडजेक्टिव को। तो यहाँ आपने क्या लिख दिया, एडजेक्टिव। अब थर्ड देखिए आपका, यस थर्ड देखते हैं हम। थर्ड में the dangerously narrow bridge scared me. तो नैरो क्या है आपका, यस नैरो क्या है, वर्ब, और वर्ब को डिस्क्राइब करता है डेंजरसली आपका जो है। तो ये यहाँ किसको डिस्क्राइब कर रहा है, वर्ब को। और एडवर्ब क्या है आपकी, डेंजरसली। तो मैंने यहाँ एज अ मार्क नहीं लगाया है। तो इसमें आप समवट के नीचे अंडरलाइन करेंगे, इसमें डेंजरसली के नीचे अंडरलाइन करेंगे, क्योंकि इसमें मेंशन किया है ना आपको अंडरलाइन करनी है किसको, एडवर्ब को। तो यहाँ हमारा समवट है और यहाँ हमारा क्या है, डेंजरसली है। नेक्स्ट देखिए फोर्थ आपका, the boys were dressed very handsomely for the party. अब जो वेरी वर्ड है, वेरी आपका क्या है, एडवर्ब है, और जो हैंडसमली वो क्या है आपका, एडजेक्टिव है। क्या है बेटा, एडजेक्टिव। और इस तरीके से आपको एरो मेंशन करते हुए चलना है। I always enjoy, अब एंजॉय क्या है आपकी, वर्ब है, और ऑलवेज क्या है आपका, एडवर्ब। ओके, ऑलवेज क्या है, एडवर्ब, और एंजॉय क्या है, वर्ब। और यहाँ जो एंजॉय को डिस्क्राइब करता है ऑलवेज, तो यहाँ आपकी क्या आ जाएगी साइड में, यहाँ आ जाएगी वर्ब। सिक्स देखते हैं, और रेदर फनी, फनी क्या है, उसकी क्वालिटी डिस्क्राइब कर रही है, स्पेशलिटी फनी। तो ये क्या है आपका एडजेक्टिव, और रेदर आपका, रेदर को क्या करेंगे आप, अंडरलाइन, और तो रेदर क्या हो गया आपका एडवर्ब। ओके, नेक्स्ट देखते हैं आपका रेदर एडवर्ब और फनी क्या आ गया, adjective. That dancer move so gracefully, अब ग्रेसफुली क्या है आपका, सो एडवर्ब है, और ग्रेसफुली क्या है, एक वर्ब को डिस्क्राइब कर रहे हैं, मूव्स सो ग्रेसफुली। तो यहाँ अगर आपका एडजेक्टिव आएगा, सो क्या है ऐसा आपका एडवर्ब है, और ग्रेसफुली क्या है, यस। तो इस तरीके से मेंशन करते हुए आप चलेंगे। नेक्स्ट मालती लर्न, तो ये क्या है, इजीली, इजीली को अंडरलाइन करेंगे। इजीली आपका क्या है, एडवर्ब है, और लर्न किसको कर रहा है, वर्ब को डिस्क्राइब करता है। नाइन देखिए, his second novel was less interesting. तो लेस क्या बता रही है इसकी क्वालिटी को, तो यहाँ एज इंटरेस्टिंग क्या है आपका एडजेक्टिव, और लेस क्या है, यस। तो इस तरीके से आप इसको डन करेंगे। नेक्स्ट देखिए, should I slice, slice क्या है आपकी वर्ब, और नाउ क्या है आपका, नाउ क्या है आपका, yes adverb. Okay, so be carefully, ध्यान से इसको करेंगे इस एक्सरसाइज को। वैसे मैंने ट्राई किया है आपको समझाने का, I hope You have to understand. Next देखिए B exercise, pick out the adverbs in these sentences. The देखिए इसमें क्या करना है आपको, आपके जो एडवर्ब है उनको फाइंड आउट करना है। Then उसके बाद आपको क्या करना है, उनके ऊपर मेंशन करना है कि विच टाइप ऑफ एडवर्ब्स। भाई ये एडवर्ब ऑफ मैनर है, एडवर्ब ऑफ प्लेस है, एडवर्ब ऑफ टाइम है, किस टाइप की ये एडवर्ब है। और मैंने यहाँ ऐसे पिक आउट ना करके मैंने यहाँ क्या किया, सर्कल किया है आपका। तो ध्यान से देखिए इसमें we waited, weighted क्या है आपकी वर्ब, और वर्ब को कौन डिफाइन कर, ये कर, कौन कर रहा है, कोशियसली, भाई किस तरीके की, उत्सुकतापूर्वक है ना। तो ये क्या हो गई, उत्सुकतापूर्वक, तो मीन्स मैनर से रिलेटेड हो गई। तो ये आपकी क्या आ गई, एडवर्ब ऑफ मैनर। लेकिन साथ में ही देखिए डाउन भी दिया है, डाउन भी क्या है, एक एडवर्ब है और एडवर्ब ऑफ प्लेस, ऊपर नीचे, तो ये कहाँ आ जाती हैं आपकी, प्लेस में आ जाती हैं, तो इसको क्या बोलेंगे, एडवर्ब ऑफ प्लेस। सेकंड देखिए, have you seen my notebook anywhere, भाई क्या कहा है, क्या तुमने मेरी जो बुक है वो देखी है कहीं, तो एनीवेयर किसको शो करता है, प्लेस को, तो यहाँ आपकी आ गई एडवर्ब ऑफ प्लेस। थर्ड में देखिए आपका Tarun's lovely new jacket which he recently, recently मतलब हाल ही में, रिसेंटली और लेटली मीनिंग सेम है ना, तो यहाँ क्या आएगा आपका एडवर्ब ऑफ टाइम, और ऑलरेडी भी किसको शो करता है, एडवर्ब ऑफ टाइम को। नेक्स्ट देखिए fourth, the cream puffs that I purchase yesterday, सभी को पता है आज कल परसों ये सारी चीजें क्या हैं आपकी एडवर्ब ऑफ टाइम है। और टू आपका क्या है, एडवर्ब ऑफ डिग्री। फिफ्थ देखिए मदर ऑफन, तो ये क्या है ऑफन, और इसमें I think एक और भी ऑफन क्या है आपका adverb frequency, adverb of frequency मतलब ये काम जो है प्राय होता है, एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी। और इसमें देखिए एक और भी है आपकी वेरी, वेरी भी क्या है आपका एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी है। यहाँ वेरी एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी है और यहाँ क्या है आपका often adverb of frequency. Next देखते हैं आपका यस सिक्स, the thunder roared ominously, मतलब बुरे तरीके से कह सकते हो, ओमिनियसली का मतलब क्या आता है, बुरे तरीके से, तो एडवर्ब ऑफ मैनर, भाई काम करने का तरीका क्या है, तो वो एडवर्ब ऑफ मैनर में आता है आपका, तो ये आ गया एडवर्ब ऑफ मैनर। सेवंथ देखिए कामिनी ऑलवेज, ऑलवेज किसको, एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी को है, है ना। एट देखते हैं the last piece of mother delicious strawberry cake, ये क्या है, मिस्टीरियसली मतलब रहस्यात्मक पूर्वक, तो रहस्यात्मक तो ये एक तरीका हो गया, तो एडवर्ब ऑफ मैनर। और नेक्स्ट है एंगरली भी आपका एडवर्ब ऑफ मैनर में आएगा। एडवर्ब क्या है, एंगरली किसमें आएगा, एडवर्ब ऑफ मैनर में, एडवर्ब ऑफ मैनर में। ओके, मैंने शॉर्ट में लिखा है ए और प्लस मैन एम, तो एडवर्ब ऑफ मैनर। अगर मैंने लिखा ए और पी एडवर्ब ऑफ प्लेस, अगर लिखती हूँ ए।
टी, तो एडवर्ब ऑफ टाइम। नेक्स्ट देखिए tenth, does your brother dash still. Still क्या है? एडवर्ब ऑफ टाइम को शो करता है। किसको शो करता है? एडवर्ब ऑफ टाइम को। तो नेक्स्ट आपकी जो एक्सरसाइज है थोड़ा स्पीडली करेंगे। Yes, put the words in the correct order to form sentence, there can be more than one. इसमें क्या है, आपको कुछ जंबल वर्ड दिए गए हैं और इन जंबल वर्ड को आपको एज ए रीअरेंज करना है कि कहाँ आपकी एडवर्ब लगेगी, कहाँ आपका सब्जेक्ट, कहाँ वर्ब। अगर से, अलग-अलग तरीके से आपकी जो एडवर्ब है अलग-अलग यूज होती हैं। जैसे आपका सिंपल अगर स्ट्रक्चर बोलूँ सेंटेंस का तो वो क्या होता है, आपका सब्जेक्ट प्लस आपकी helping verb plus main verb plus object, ठीक है, प्लस टाइम और जो अदर होता है उसके अ-, अलावा ये आपका एज ए सेंटेंस स्ट्रक्चर है। तो इस तरीके से आपको मेंशन करना है। इसी के अंदर आपके एडवर्ब्स का यूज कर देखते हुए चलेंगे। Put the words in the correct order to form sentence. यह फर्स्ट है कैरिड ऑफ वेरी। तो देखिए मैंने ट्राई किया है कि you have to understand. Madhu carried the bowl of soup, soup very carefully. तो लास्ट में आपका क्या आ जाएगा, वेरी केयरफुली। तो वेरी क्या है आपकी यहाँ एडवर्ब है। वेरी क्या है आपका एडवर्ब, और केयरफुली क्या हो गया आपका वेरी केयरफुली, मतलब एडवर्ब की भी एडवर्ब उस तरीके से है ना। तो Madhu carried the bowl of soup very carefully, ध्यान से राइट करेंगे। नेक्स्ट देखिए, my favourite colour is, my favourite colour is definitely pink. Okay, you have to check your spelling from your book. अच्छे से राइट करेंगे स्पेलिंग को ध्यान से देखते हुए। ओके, नेक्स्ट देखते हैं हम आपका, तो my favourite colour is definitely pink. अब इसी का जो पार्ट है नेक्स्ट देखिए, रेदर जो थर्ड है, थर्ड मैंने आपका करवाया, यस मनोज रेदर, क्या लिखा मैंने, Manoj yes rather did on, did on the test, on the test well. Okay, इस तरीके से आप मेंशन करेंगे Manoj rather did on the test well. ये कौन सा था आपका, थर्ड था। अब फोर्थ देखेंगे, फोर्थ आपका आएगा यस वेयर डिड अनु, क्या आएगा, where did Anu leave her umbrella. ठीक है, क्या आएगा, अम्ब्रेला, कि अनु ने अपना अम्ब्रेला कहाँ छोड़ा। ठीक है, तो ये हो गया आपका फिफ्थ। देखिए yes they some time go, क्या आएगा fourth, they some time they sometime go swimming, go swimming क्या आएगा, go swimming, yes, in the lake, in the lake. तो ये आपका कौन सा सेंटेंस हो गया, fifth. They sometimes go swimming in the lake. Fifth sentence is done. अब नेक्स्ट देखते हैं सिक्स, इसमें आ जाएगा आपका my sister, क्या आएगा, my sister quite, my sister quite plays the pianos, plays the piano, my sister quite plays the piano well. क्या आ जाएगा यहाँ, वेल आ जाएगा। Done. And the seventh, seventh में आपका आएगा how do I, yes, how कौन सा कर रहे हैं हम, seventh, how do I remove, how do I remove, yes, a virus, a how do I remove a virus from a computer, from a computer. Yes, how do I remove, yes ये ये है, remove a virus from a computer, और लास्ट में क्या आ जाएगा आपका क्वेश्चन मार्क। अब लास्ट एट्थ बचता है बेटा आपका, एट्थ देखिए, my team has not won lately, my team has not, yes, my team has not won lately. Okay, this exercise is done. Next देखते हैं, यस, नेक्स्ट देखिए, read these sentences carefully, state whether the highlighted words are adverb. बिल्कुल इजी सा है बेटा, दो चीजें आप ध्यान से देखेंगे कि अगर कोई हाईलाइटेड वर्ड्स आर एडवर्ब और adjective, identify the kind of adverb. क्या होता है कि आपका जो एडजेक्टिव और एडवर्ब किस तरीके से आपकी, कौन से आपके एडजेक्टिव होंगे, कौन से आपके, अगर कोई चीज ध्यान से देखना, अगर आपका कोई एडवर्ब है, अगर मान लीजिए अगर दोनों दिए हुए हैं जो हाईलाइट में अलग से दिखाई दे रहे हैं, जैसे नेक्स्ट नेक्स्ट टू टाइम दिया, फास्ट फास्ट स्टिल, दो तरीके से दिए हैं, एक जगह आपका वो क्या है, एडजेक्टिव है, और दूसरी जगह वो आपका क्या है, एडवर्ब को डिस्क्राइब करता है। बट आप कैसे identify, how you have to identify कि which is this is adjective and this is adverb. Very easy, जो एक इजी सा तरीका आपको बताती हूँ। अगर कोई नाउन को डिस्क्राइब करता है, किसको? नाउन। नाउन सभी को पता है, a name of person, place, thing, any naming word is called noun. तो जो चीज नाउन को डिस्क्राइब करेगा तो वो आपका क्या हो जाएगा, एडजेक्टिव हो जाएगा। वहाँ एक चीज ध्यान रखेंगे क्या कि अगर नाउन को डिस्क्राइब करता है तो वो क्या हो गया आपका एडजेक्टिव। अगर वो वर्ब को करता है, वर्ब को, एडजेक्टिव को या एडवर्ब को करता है तो वो क्या हो जाएगा आपका एडवर्ब। तो थोड़ा सा इसके अकॉर्डिंग देखिए, अभी हम इससे हेल्प लेके समझते हैं। देखिए यहाँ एक एक चीज आपको बता रही हूँ। My best friend lives in the next house. अब देखिए हाउस, हाउस क्या है आपका, नेक्स्ट हाउस, भाई अगला घर। तो किसको डिस्क्राइब कर रहा है ये, हाउस को। और हाउस क्या है, एक प्लेस है। और प्लेस किस में आता है, नेम ऑफ प्लेस किसमें आता है आपका, नाउन में आता है। ये नाउन हो गया। तो अगर मैंने बताया था अगर नाउन है तो वो किसको डिस्क्राइब कर रहा है, एडजेक्टिव को। देखिए तो मैंने फर्स्ट क्या लिखा आपका, एडजेक्टिव राइट किया है। सेकंड देखते हैं, you yes will not believe what happened. तो ये हैपेंड यहाँ देखो नेक्स्ट के बाद आपका यहाँ अगर कोई नाउन होता तो वो हम एडजेक्टिव लिखते, बट यहाँ कोई भी नाउन नहीं है। इससे पहले क्या है आपकी वर्ब है, और वर्ब को डिस्क्राइब करने वाला कौन सा होता है आपका, एडवर्ब। इसी तरीके से थर्ड देखते हैं हम, यहाँ क्या है, सेलिंग। सेलिंग इज, सेलिंग क्या है, purse, yes purse are selling. तो सेलिंग क्या है आपकी वर्ब, और वर्ब को डिस्क्राइब करने वाला क्या हो गया, एडवर्ब। अब नेक्स्ट देखिए बॉलर्स, ये जो है फोर्थ, तो फास्ट बॉलर्स। बॉलर्स कौन होते हैं, आप जैसे ही पर्सन होते हैं बॉलर, जो बॉलिंग करते हैं उनको ही तो बॉलर्स बोलते हैं ना। यस, तो ये क्या हो गया आपका फास्ट। फास्ट किसको कर रहा है, बॉलर्स को कर रहा है। तो यहाँ आपका क्या हो गया, ये एडजेक्टिव हो गया है ना। नाउन को जब करेगा बॉलर्स क्या है, एक नाउन है, और नाउन को डिस्क्राइब करने वाला क्या है आपका, एडजेक्टिव। नेक्स्ट देखते हैं आपका fifth, he sat still and waited for her call. तो भाई अभी तक वो बैठा हुआ है, किसको डिस्क्राइब कर रहा है, सेट। और सेट क्या है आपकी, एक वर्ब है, क्रिया है, क्रिया है तो ये क्या हो गया आपका एडवर्ब। क्या हो गया ये, एडवर्ब। अब सिक्स देखते हैं, लेक। लेक क्या है, एक प्लेस का नेम है ना, लेक नाम है किसी जगह का, तो वो क्या हो गया आपका नाउन, और नाउन को करने वाला क्या हो गया, एडजेक्टिव। सेवंथ देखिए शॉर्ट ब्रेक, ब्रेक तो ये क्या हो गया आपका शॉर्ट ब्रेक।
ये यहाँ जो यहाँ है आपकी verb go are going to, but ये जो ब्रेक है वो क्या है, नाउन है आपका। तो यहाँ आपका क्या आ गया, एडजेक्टिव। एट्थ में देखते हैं बैलून फेल, फेल किसको डिस्क्राइब कर रहा है, फेल को। और फेल क्या है, गिरना। गिरना क्या है, एक वर्ब है, और वर्ब को डिस्क्राइब, एट्थ का बोल रही हूँ बेटा, एट्थ, तो फेल को डिस्क्राइब कर रहा है शॉर्ट, तो यहाँ आपका क्या आ गया, adverb. Grandpa goes for a walk daily, और गोरा वॉक डेली, ये भी क्या है आपका एडवर्ब है। वॉक क्या है, एक verb. For a walk daily, grandpa goes for a walk daily, तो ये क्या आ गया आपका adverb. Walking an hour a day is daily routine, adjective. And the eleventh hospital was built in the late 1960, adjective. और 3 डेज लेट अराइव्ड, ये किसको डिस्क्राइब कर रहा है, अराइव्ड। और ये क्या है आपका लास्ट एडवर्ब। ओके, नेक्स्ट देखते हैं आपका पेज। यस, ये लास्ट है, ये लास्ट है आपका। यस, देखिए नेक्स्ट, इसमें आपको क्या करना है आपका from the from adverbs from the adjective given in the box. यहाँ कुछ एज आपकी एडजेक्टिव दी गई है, इन एडजेक्टिव को आपको किसमें चेंज करना है, एडवर्ब में चेंज करना है। और एडवर्ब में चेंज करने के बाद आपको क्या राइट करना है, आपके जो फिलअप हैं वो राइट करने हैं आपको, ठीक है। तो देखिए मैं अभी आपको इसका ये बता रही हूँ आपको क्या, I have made his acquaintances. Acquaintances का मतलब क्या होता है, परिचित करवाना। देखिए मैंने यहाँ मेंशन भी किया है परिचित, तो मैंने हाल ही में उनका परिचय करवाया। लेटली का मीनिंग एज अ सेम ले सकते हो आप, रिसेंटली। दूसरा मीनिंग क्या कह सकते हो आप, रिसेंटली। रिसेंटली का मीनिंग क्या होता है, लेटली। और इनका हिंदी मीनिंग क्या होता है, हाल ही में। भाई अभी हाल ही में मैंने उनका परिचय करवाया है। नेक्स्ट सेकंड देखते हैं हम आपका। Second, he did not pass the course as easily as, जैसा उसने सोचा था, इजीली मतलब आसान, आसानी से नहीं हुआ जैसे उसने सोचा था। और जब वर्कर्स रिएक्टेड एंग्रीली, भाई बड़े क्रोध से उन्होंने रिएक्ट किया जब उनको नो एज ए न्यूज मिली किसकी, भाई जॉब उन्होंने अपनी जो जॉब है वो खो दी है। The black cat still, ये स्टील्थली का मीनिंग क्या होता है, चोरी चोरी, चुपके से, धीरे से और उससे दबे पांव से, ये सारे मीनिंग होते हैं। तो जो ब्लैक कैट थी वो इसका यहाँ आ जाएगा। मिमी जेंटली, जेंटली मीन धीरे से, उसने, अ, जो एग्स थे वो उसमें रखे, किसमें, बास्केट में, और उन्हें वो घर ले गया। The children, अ, बड़ी मेरीली मीन खुशी से उन्होंने क्या खाए, जो जूसी फैट बेरीज थी वो खाई। The old man busily mean continue का, अ, उस काम में जब तक लगे रहे जब तक कि वो काम फिनिश नहीं हो गया। The driver of the car was seriously, yes I think सभी कर लेते, अगर मैं नहीं करवाती तो भी, सीरियसली इंजर्ड।
नेक्स्ट आपका स्लोपीली। स्लोपीली का मतलब क्या होता है? यस, बैडली, बुरी तरीके से। जो लेजी स्टूडेंट्स थे वो अच्छा राइट नहीं करना चाहते हैं, तो उन्होंने क्या किया, बुरे तरीके से, मतलब जो उनकी राइटिंग थी वो क्या थी, वॉश राइटिंग थी, और उन्होंने ऐसे ही राइट कर लिया, है ना। नेक्स्ट देखिए, the little girl screamed frantically, मतलब भय से भयभीत हो गई, और वो लड़की जो घोस्ट को जब उसने किसको देखा, भूत को देखा, घोस्ट को देखा, तो वो जोर जोर से भय के कारण चिल्लाई। तो this exercise is done. Next देखते हैं। Yes, like and share my channel everyone. Yes, I think आपको समझ में आ रहा होगा, है ना। नेक्स्ट देखते हैं आपकी एक्सरसाइज, तो प्लीज ज़्यादा से ज़्यादा share करें। नेक्स्ट देखिए, insert the adverb given in the brackets at the correct places. भाई आपको जो कुछ एडवर्ब आपकी दी गई है उनको आपको करेक्ट प्लेस पे लगाना है। तो देखिए इसमें मैंने ऐसा हेडिंग ये डाली हुई है, जहां मैंने ऐसे ऐसे लगाया हुआ है, it means वहां आपको क्या लगाना है, आपका एडवर्ब। तो आपका फर्स्ट है जैसे the library is often open all night. Second देखिए, it is a rather sultry day. Next है third, I rarely see him these day. I rarely. Fourth, have you ever been, have you ever been to New York. Fifth देखिए, the flight has just taken off. Has के बाद क्या आएगा, just. We waited for the play patiently to begin. किसके बाद आएगा, the play के बाद आपका पेशेंसली आएगा। I quite understand, आई के बाद क्या आएगा आपका, क्वाइट आएगा। Next, Peter almost fell off the bike. भाई गिर ही चुका था, मतलब गिर ही गया था, ये कह सकते हो आप, पीटर ऑलमोस्ट। नाइन्थ देखिए, Annie usually does some gardening. अब टेंथ पे आते हैं, our army is enough strong to defend our country. तो यहाँ our army is enough, okay. तो नेक्स्ट देखिए, rewrite these sentences, B part को देखते हैं अब। These sentences using the correct order of verbs and adverbs. ही, इसमें भी है कुछ जो आपकी एडवर्ब हैं वो रॉन्ग राइट की हुई हैं, जो उनकी जगह पे उनको पहुंचाना है आपको, है ना। तो देखिए यहाँ आपका आएगा he nearly lost his job last year. तो जो आपका नियरली है नियरली आपका कहाँ जाएगा? ही के बाद आएगा, पहले ही आएगा फिर नियरली आएगा, तो ही नियरली। अब जो सेकंड है आपका, सेकंड आएगा I listen, listen के बाद पहले आई आएगा फिर I listen के बाद आ जाएगा आपका अटेंटिवली। ओके, ये क्या है आपकी एडवर्ब है, क्या है आपकी एडवर्ब। थर्ड देखिए, I forgot completely to tell you about the change. Fourth देखिए, the girl had just, किसके बाद आ जाएगा? The girl, the girl had just, the girl had, had के बाद क्या आ जाएगा आपका? हैड जस्ट। अब फिफ्थ देखिए, यह सी समटाइम्स, सी के बाद क्या आएगा? समटाइम्स आएगा, और मैंने यहाँ से कट किया सी, सॉरी समटाइम्स, तो she sometimes helps us with the cleaning. Six, I sold the strawberries quickly, quickly कहाँ जाएगा? लास्ट में। Let's meet for lunch tomorrow, tomorrow भी कहाँ आएगा? लास्ट में। Pip quite painted the fence effortlessly, तो painted, Pip quite painted. Ninth देखिए, the weather is just right, the weather is just right for a walk along the river. अब नाइन्थ देखते हैं, टेंथ देखिए, the package shall arrive tomorrow, तो टुमारो आपका कहाँ आएगा? लास्ट में। लास्ट का जो लास्ट है टुमारो टाइम जो है आपका लास्ट में मेंशन करना आपको। ओके, अब जो है last exercise, I want to describe also in Hindi but time नहीं है हमारे पास, तो इसलिए थोड़ा स्पीडली ही करते हैं इसको, अदरवाइज अच्छे से समझाना था मुझे आपको। In the beautiful highlands of Scotland there is a early, जो अर्ली होता है बेटा वो क्या होता है? अर्ली क्वाइट का मतलब, ईयरली क्वाइट का मतलब क्या हो गया? एकदम शांत। तो जो स्कॉटलैंड का जो हाईलैंड, स्कॉटलैंड में जो हाईलैंड्स की एक ब्यूटी सी जो लेक थी वो एकदम शांत थी और उसका नाम क्या था? लॉस नेस था। और इस जो शांतिपूर्वक जो चारों तरफ उसके शांति फैली हुई थी, और कहते हैं कि जो एक लॉच नेस नाम का मोनास्टर था वो इसमें, इस लेक में रहता था। तो this creature, बड़े जो लोग थे जो इस प्राणी को बड़े प्यार से किस नाम क्या बोलते थे? प्रेम से, अफेक्शनेटली का मतलब होता प्रेम से, प्यार से। तो किस नाम से जाना जाता था? नेसी के नाम से। बट तुरंत ही किसी ने रिपोर्ट की कि कई जो लोग हैं उन्होंने नज़दीक ही लोग जो आसपास रहने वाले लोग थे उन्होंने बताया कि उन्होंने किसको देखा है, उस मोनेस्टर को देखा है, उस प्राणी को देखा है। अकॉर्डिंग टू these people, इन लोगों के अनुसार जो नेसी, जो नेसी किसका नाम था? मोनास्टर का। लोगों ने प्रेम से उसका नाम निकाला था ना। तो जो नेसी था वो किसकी तरह दिख, जो नेसी नाम का जो प्राणी था वो डायनासोर के युग का था, जब डायनासोर होते थे तो इट उसकी जो बॉडी थी वो काफ़ी बड़ी थी और आज आपकी जो रेप्टाइल के होते हैं ना, जो रेंगने वाले, तो उस तरीके की उसकी जो हेड था और लंबी उसकी गर्दन थी। Does the Loch Ness monster really exist? तो कहते हैं कि क्या वो सचमुच जो मोनस्टर था वो अदृश्य हो गया था, विलुप्त हो गया था बिल्कुल ही। No one can tell for sure, भाई इसके बारे में कोई अच्छे तरीके से नहीं बता सकता था। Ever since the sight of the monster many people have been keeping watch at the lake. जो काफी ऐसे लोग थे जो काफी समय तक उसको देखना चाहते थे, किसको, मोनस्टर को, जो लेक का मोनस्टर था उसकी सब की काफी लोगों की ऐसी इच्छा थी कि वो उसको देखें और उनका कि एक नज़र उनकी उस पर नेसी को वो बस एक नज़र भर देख लें। इन 1934, तो 1934 में जो एक डॉक्टर थे कर्नल रॉबर्ट विल्सन, उन्होंने क्या देखा, वो अपनी जो छुट्टियों में थे, जो लॉच नेस जो लेक, लेक थी उस पे वो गए और जब वो अचानक से उन्होंने देखा कि जो पानी है वो ऊपर जैसे स्विर्लिंग में जैसे बुलबुले उठते हो, काफी तेजी से पानी का ऊपर आना लेक में से आया, तो उन्होंने जो सम, सम हाउ मीन होता है किसी ना किसी तरीके से ही सम, जैसे अचानक कुछ ऐसा होना वाटर के अंदर, क्योंकि वो लेक पे आया हुआ था तो अचानक से वाटर में ऐसी हलचल हुई और उसने बड़ी मुश्किल से किसी ना किसी तरीके से उसने अपने कैमरे को पकड़े रखा और उसने क्या ले ली, फोटोग्राफ ले ली किसकी, उस क्रिएचर की। और the picture revealed a creature with a long neck sticking out of the water. और जो पिक्चर में आया, क्या आया कि जो लॉन्ग लंबी गर्दन थी उसकी पानी से बाहर निकली हुई थी, किसकी, उस मोनास्टर की, जिसका नाम क्या था, नेसी था, लोग प्यार से बोलते थे उसको। अब इसमें नेक्स्ट है आपका third paragraph, where could the Loch Ness monster have come from. तो ये कहा गया कि जो कहाँ से आया आया भाई आ सकता था, ये जो मोनास्टर था कहाँ से आ सकता था। तो कुछ लोगों ने क्या कहा कि जो ये मोनास्टर है वो प्री हिस्टोरिक क्रिएचर है, क्योंकि जो पहले ज़माने में क्या होते थे, डायनासोर होते थे। वाइल जब कुछ लोगों ने कहा कि नहीं, जब ये जो डायनासोर थे मर गए थे, बट वो ओकेजनली का मतलब होता है ना, कभी कभी ये अपने आप को क्या कर लेते हैं, इस में अडेप्ट कर लेते हैं और वो क्या कर जाते हैं, लिव ऑन, मतलब जिंदा हो जाते हैं। तो इस तरीके से ये इस तरीके से जो डायनासोर था वो आया होगा, है ना। तो इस तरीके से you have to fill. Okay everyone, thanks, like, share and subscribe my channel. Okay, thanks.